हेलो दोस्तों, आज हम सीखेंगे गतिज ऊर्जा और संवेग में संबंध। हम इसे बहुत ही सरल वे में समझाएँगे, आप वीडियो में अंत तक बने रहिए। चलिए देखते हैं। यहाँ पे हमें दो फार्मूले पता होना चाहिए, एक तो गतिज ऊर्जा का और दूसरा संवेग का। हम सबसे पहले लिखेंगे, हम जानते हैं गतिज ऊर्जा K is equal to one by two M V का स्क्वायर, जिसे के से प्रदर्शित करते हैं गतिज ऊर्जा को, इसीलिए हमने के लिख दिया। एंड इसी प्रकार हम लिखेंगे संवेग का फार्मूला। तो संवेग को दर्शाते हैं पी से, इसीलिए हम पी इज इक्वल टू लिखेंगे एम वी एंड इसे इक्वेशन नंबर सेकेंड दे देंगे। अब हम क्या करते हैं, इसमें से वी को अकेला कर लेते हैं। तो वी को अकेला करेंगे तो पी बाय एम हो जाएगा, इज इक्वल टू वी होगा। अब ये वी का मान हम इक्वेशन फर्स्ट में रख देंगे, तब इक्वेशन फर्स्ट क्या हो जाएगी, चूँकि इक्वेशन फर्स्ट को एज it is लिख देते हैं, K is equal to one by two M V का स्क्वायर। एंड हम क्या करेंगे, वी का मान इसमें रखेंगे तो के इज इक्वल टू क्या होगा, वन बाय टू एम, और यहाँ पे देखिए वी का वर्ग लगा, इसलिए इन दोनों का भी क्या लगेगा, वर्ग लगेगा। पी का भी वर्ग हो जाएगा और एम का भी वर्ग हो जाएगा। अब हम आगे देखें तो एक एम से एक एम कैंसिल हो जाएगा, तो अपने पास क्या बचेगा, K is equal to one by two और पी का वर्ग बाय एम फिर भी बचा है अपने पास। फिर हम क्या करेंगे, है जो भाग में डिजिट है टू और एम, उसको हम इधर ट्रांसफ़र कर देंगे तो वो क्या हो जाएगी, वो होगी two M K is equal to क्या बचा अपने पास, पी का स्क्वायर। एंड हम क्या करेंगे, अब स्क्वायर को हटाएंगे तो इस ओर क्या लगेगा, रूट, तो हम इधर रूट लगा के लिखेंगे two M K is equal to P, और यही गतिज ऊर्जा और संवेग में संबंध को दर्शाता है। और ऐसे ही हमारे साथ जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को कर लीजिए प्रेस, ताकि आपको रोज़ाना अपडेट मिलते रहे। धन्यवाद।